फर्स्ट क्वेश्चन है कि dimension of pressure are the same as that of, because pressure जो है वो एक फोर्स पर यूनिट एरिया है। सो, अगर मैं यहाँ पे फोर्स पर यूनिट एरिया देखूंगा तो इसके अकॉर्डिंगली मुझे क्या आंसर इसमें मिलना चाहिए। तो अकॉर्डिंगली अगर आप इसको यहाँ पर नोटिस करें तो आपके पास जो फर्स्ट ऑप्शन गिवन है फोर्स पर यूनिट वॉल्यूम, ये ऑप्शन तो हो नहीं सकता, सी ऑप्शन भी गलत है और डी ऑप्शन भी गलत है। हमारे पास रहेगा केवल एनर्जी पर यूनिट वॉल्यूम। तो अगर हम एनर्जी को यूनिट्स देखते हैं कि एनर्जी के यूनिट्स होते हैं जूल, और पर यूनिट वॉल्यूम के जो यूनिट्स हैं वो है मीटर क्यूब, राइट। और अगर हम यहाँ पर भी इस चीज़ को नोटिस करें कि फोर्स ओवर एरिया है तो फोर्स का यूनिट होता है न्यूटन और एरिया का यूनिट होता है मीटर का स्क्वायर। अगर मैं इसको ऊपर नीचे दोनों तरफ अगर लेंथ की एक और डायमेंशन सप्लाई कर दूं तो आप देखते हैं न्यूटन टाइम्स जो मीटर है means force times the displacement है वो हो जाता है वर्क, और उसका यूनिट होते हैं जूल, और जो नीचे मीटर एक और हमने ऐड किया है उससे हो जाएगा जूल पर मीटर क्यूब, राइट। सो हमारा करेक्ट ऑप्शन होगा इसमें से बी, बिकॉज यहाँ पर आपके पास जो तीनों नंबर गिवन है 161, ये है बेसिकली 161 ही है। तो जितनी भी मेजरमेंट्स आप कर रहे हैं, जो भी डिजिट्स आपके स्क्रीन पे रिकॉर्ड हो रही हैं वो सभी जो सिग्निफिकेंट होते हैं। जैसे कि इसमें 161, इसमें 3 सिग्निफिकेंट्स हैं, और इसमें भी 3 सिग्निफिकेंट्स हैं, और इसमें भी 3 सिग्निफिकेंट्स हैं। रही बात यह कि हम इसको कैसे लिखेंगे, हम इसको ज़ीरो से, आ, डेसिमल के बाद लिखते हैं या डेसिमल के बाद एक और ज़ीरो लगा के लिखते हैं। तो वो ज़ीरोज़ जो काउंटिंग नंबर्स के पहले होते हैं, राइट, और अगर डेसिमल के पहले भी उनके आगे कोई नंबर ना हो तो वो ज़ीरोज़ जो है इनसिग्निफिकेंट होंगे। इस बिहाफ पर इसके तीन significant figures हैं तीनों में ही, और हमारा जो सबसे इसमें से मोस्ट करेक्ट ऑप्शन है वो होगा केवल डी। ये क्वेश्चन लेटेस्ट है 2014 का। इक्वल मासेस हमारे पास तीन गैसेस का है, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन और मीथेन का, जिन्हें कि, अ, वॉल्यूम वी में रखा गया है और इनके जो कंडीशंस हैं वो आइडेंटिकल है। यहाँ मेंशन किया गया है कि इनकी कंडीशंस हैं वो आइडेंटिकल कंडीशंस हैं। अब पॉइंट ये है कि इनके जो वॉल्यूम्स हैं वो किस रेशियो में होगा। तो वॉल्यूम का बड़ा ही सिंपल कॉन्सेप्ट है, अगर मोल्स बराबर है तो वॉल्यूम इक्वल होगा, अगर मोल्स इक्वल हैं तो वॉल्यूम भी इक्वल होगा, बट कंडीशन ये होनी चाहिए कि जो टेम्परेचर है या फिर प्रेशर है इनकी कोई भी कंडीशन जो है डिफर नहीं करनी चाहिए, वो बिल्कुल आइडेंटिकल होनी चाहिए, जैसा कि इसमें आइडेंटिकल कंडीशन के बारे में बताया गया है। अब रहेगी सारी बात ये है कि इनके मोल्स कितने हैं, तो मैं इन सब के पहले इक्वल वॉल्यूम सेलेक्ट करना चाहूँगा और उसका बड़ा ही सिंपल कॉन्सेप्ट है, क्योंकि हाइड्रोजन का मोलर मास 2 है, इसका 32 है और मीथेन का 16 है। तो मैं यहाँ पे ऑक्सीजन का जो 32 है मोलर मास, मैं ये एज्यूम कर लूँगा, मेरी चॉइस है कि सभी का मास बराबर है, तो मीथेन का भी मैंने 32 ले लिया और हाइड्रोजन का भी 32 ले लिया। ओके, अब अगर आपको मोल्स कैलकुलेट करने हैं तो मोल्स के लिए बड़ा सिंपल है। ऑक्सीजन के लिए हम डिवाइड बाय थर्टी टू कर देंगे, मीथेन के लिए डिवाइड बाय सिक्सटीन कर देंगे और हाइड्रोजन के लिए डिवाइड बाय टू कर देंगे। सो आप देखेंगे कि हाइड्रोजन के लिए जो ये वॉल्यूम आना चाहिए, और सॉरी जो मोल्स आने चाहिए दैट वुड बी सिक्सटीन, और ऑक्सीजन के लिए वन और मीथेन के लिए आना चाहिए टू, राइट। सो ये मीथेन के लिए आ गया two. Okay, so accordingly that हमारे पास जो मोस्ट करेक्ट ऑप्शन होगा दैट विल बी सी। ये क्वेश्चन बहुत सिंपल है। वॉल्यूम कितना होगा ऑक्सीजन का जिसे कि हमें एक लीटर प्रोपेन को बर्न करने के लिए रिक्वायर्ड होगा, राइट। अब देखिए अगर आप प्रोपेन के लिए सिंपल इक्वेशन लिखते हैं जिसमें कि आप ऑक्सीजन से इसको रिएक्ट करवाते हैं तो आपके पास कार्बन डाइऑक्साइड बनेगा अलॉन्ग विद वाटर बनेगा। तो मैं अगर इनको बैलेंस कर लूँगा तो मुझे यहाँ पे ये बैलेंसिंग इस तरीके से मिल जाएगी। और आप देखेंगे कि यहाँ पे जो टोटल, टोटल ऑक्सीजन यूज़ हुए हैं यहाँ पर ये सिक्स और यहाँ पे फोर, तो six and four means ten, so we need here five to balance this completely, right. तो यहाँ पे मेरे पास पाँच मोल ऑक्सीजन के बन रहे हैं, राइट। इसका मतलब ये हुआ कि अगर मैं एक मोल प्रोपेन लूँगा तो मुझे पाँच मोल ऑक्सीजन चाहिए। अभी मैंने जैसे बताया है कि अगर मोल्स इक्वल हैं तो वॉल्यूम भी इक्वल होंगे, राइट। और इन कंडीशंस को मैं यहाँ पे नहीं देखना चाहता हूँ बिकॉज इसके हमें डिमांड इतनी नहीं है जितना कि आपके पास ये चीज़ काम कर रही है, राइट। तो मैं इतना सारा ये जो क्वेश्चन है इसकी मुझे कोई रिक्वायरमेंट नहीं है, ये सिर्फ आपको परेशान करने के लिए दिया ताकि आप इसमें कोई P V equals to N R T लगाएँ और अपना दिमाग ख़राब रखें। तो अगर आपके पास प्रोपेन अगर एक लीटर है तो सिंपल है कि जो ऑक्सीजन है that will be obviously five times of this means five litre, that's all. Okay, zero point two grams of volatile gas upon vaporization gives forty five M L of vapour. Basically यहाँ पे वोलाटाइल गैस नहीं होना चाहिए, यहाँ पे वोलाटाइल लिक्विड होना चाहिए बिकॉज गैस तो ऑलरेडी गैस होती है, तो यहाँ पे वोलाटाइल लिक्विड होना चाहिए, इट शुड बी लिक्विड, जो कि अपॉन वेपराइजेशन, राइट, लिक्विड से ही वेपर्स बनते हैं। So upon vaporization it gives 45 ml of vapor. What will be the vapor density of this substance? Okay, point सिर्फ ये है कि आपको ये पता होना चाहिए कि वेपर डेंसिटी होती क्या है, राइट। वेपर डेंसिटी होती है कि जो गैस है उसकी डेंसिटी कितनी होगी अगर हम उसे हाइड्रोजन से कंपेयर करें, मतलब कि हाइड्रोजन के कंपैरेटिवली वो कितनी हैवी है। तो मेरे पास हाइड्रोजन की ऑलरेडी डेंसिटी दे रखी है ग्राम पर लीटर में, और अब आप इसकी डेंसिटी कैलकुलेट कर लीजिए। तो गैस की जो डेंसिटी होगी वो डेंसिटी कितनी होगी, ये है गैस का मास, राइट, और ये है गैस का वॉल्यूम 45 मिलीलीटर, राइट। तो मैं यहाँ पे मिली के लिए लगा लूँगा ten to the minus three power, right, और ये इसे हम सॉल्व कर लेंगे।
तो इसे मैं रफली यहाँ पे बताऊंगा कि इसको आप ऐसे भी ले सकते हैं, twenty four times ten to the power, यहाँ पर आपके पास जो टेन की यहाँ पावर होगी इस डेसिमल के कारण वो होगी माइनस टू, और नीचे आपके पास आ जाएगा forty five times ten to the power minus three, और ये आपके पास डेंसिटी है गैस की। अगर मैं इसी डेंसिटी को कंपेयर करूँगा विद डेंसिटी ऑफ हाइड्रोजन तो डेफिनेटली मैं इस नंबर को डिवाइड करूँगा ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो और इसको रफली ले, ले लेंगे तो ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो नाइन आ जाना चाहिए, राइट। अब सारा मसला रहेगा कि इसको सॉल्व कैसे करेंगे, राइट। तो देखिए मैं इसको सिंपल सॉल्व करने जा रहा हूँ। बेसिकली आप इसको रफली अगर देखें तो ये नंबर आता है आपके पास बेसिकली, टेन, तो यहाँ पर आ जाएगा two forty by forty five. So मैं यहाँ लिखूँगा two hundred forty by forty five और नीचे ये नंबर आपके पास आ जाएगा, पॉइंट ज़ीरो नाइन, ओके। तो बस आपको इसको सॉल्व करना है। सॉल्व करने के लिए मैं थोड़ा सा इसके और डेसिमल्स को रिमूव करूँगा और यहाँ पे दो ज़ीरोज़ और इंसर्ट कर दूंगा। तो मेरे पास जो यहाँ पे नंबर बच जाएगा इसके बाद बेसिकली, आ, वो हो जाएगा ये, ये सारा कुछ सॉल्व आउट होकर के मेरे पास आ जाएगा twenty four thousand divide by forty five times the nine, okay. तो मैं यहाँ पे एक रफ मैथमेटिकल कैलकुलेशन आपको बताने जा रहा हूँ, थोड़ा ध्यान से देखना। आ, देखिए अगर यहाँ पे इस नाइन के बदले में अगर मेरे पास ये नंबर होता टेन, तो यहाँ पर होता है फोर हंड्रेड फिफ्टी, राइट। फोर हंड्रेड फिफ्टी यानी कि साढ़े चार सौ का जो आधा है वो आप देखेंगे कि यहाँ पर आपके पास वो नंबर नियरली आधे के इक्वल आता है यहाँ तक में, सिर्फ टू फोर्टी तक में, है ना। ये टू फोर्टी है तो ढाई सौ होता तो इसका डबल पाँच सौ होता, तो ये टू फोर्टी है तो इसका डबल हो जाता, हो जाता है फोर हंड्रेड एट्टी। तो मैं ये देखता हूँ कि जो नंबर है ये ऑलमोस्ट इसका फिफ्टी परसेंट आता है और ऊपर से दो ज़ीरोज़ भी लगे हुए हैं। मीन्स कि मेरा जो आंसर है it should start from five but it should be greater than five. So हमारा जो करेक्ट ऑप्शन बनना चाहिए that should be the B one. इस क्वेश्चन को ऐसा भी कर सकते थे, आ, जैसे कि आप देखेंगे पैंतालीस एम एल का जो मास है वो है ज़ीरो पॉइंट टू फोर ग्राम। तो अगर मैं इसका हाफ कर देता हूँ, बाईस पॉइंट पाँच एम एल का वेट अगर मैं कैलकुलेट करूँगा, जस्ट इसका हाफ किया है तो ऑब्वियसली हाफ वेट भी आ जाएगा, मीन्स पॉइंट वन टू ग्राम आ जाएगा, राइट। अब आप देखेंगे कि बाईस पॉइंट पाँच और बाईस पॉइंट चार काफ़ी क्लोज हैं, तो मैं इसको अगर अप्रॉक्सीमेटली ले लेता हूँ कि बाईस पॉइंट चार एम एल होता तो इसका वेट होता ज़ीरो पॉइंट वन टू ग्राम अप्रॉक्सीमेट हो जाता, राइट। अब यहाँ पे मिली लीटर है और यहाँ पे ग्राम है, तो अगर मैं इसको लीटर्स में कन्वर्ट करूँगा तो ऑब्वियसली मैं इसका थाउजेंड टाइम ले लूँगा तभी जाके लीटर में कन्वर्ट होगा। तो मैं अगर इस नंबर का भी अगर वन थाउजेंड टाइम्स अगर मैं इसको मल्टीप्लाई कर लूँ तो मेरे पास आता है वन हंड्रेड ट्वेंटी ग्राम। तो यानी कि जो वन हंड्रेड ट्वेंटी ग्राम है वो इसके बाईस पॉइंट चार लीटर का मास है, बाईस पॉइंट चार लीटर का, ना कि बाईस पॉइंट चार एम एल का, ओके। और इसीलिए जो ये मास आए ग्राम का, ये पर मोल आएगा, यानी कि ये ग्राम मोलर मास है, ओके।
अब अगर आपको वेपर डेंसिटी के कैलकुलेशन पता है कि आपके पास वेपर डेंसिटी है molar mass of the gas divide by two means how much it is heavier than hydrogen. So आप 120 बटे दो करेंगे and you will get 60। So where is 60? Here is the 60। ये क्वेश्चन बहुत सिंपल है, बस थोड़ा सा पढ़ने में लेंथी है। मॉलिकुलर वेट गिवन है ऑक्सीजन के और सल्फर डाइऑक्साइड के, राइट, जिसके कि हमें अवेलेबिलिटी ज़रूरत नहीं थी, हमें पता था। और 15 डिग्री सेल्सियस 150 मिलीमीटर मर्क्यूरी प्रेशर पे ये इन्फॉर्मेशन है कि जो एक लीटर ऑक्सीजन है उसमें एन मॉलिक्यूल्स है, राइट। अब हमें पता है कि जो इनके मॉलिक्यूल्स और मोल्स का रिलेशन है वो केवल इनके वॉल्यूम के साथ होता है और मोल्स के साथ होता है। अगर एक लीटर में एन मॉलिक्यूल्स हैं तो कोई भी गैस होगी तो उसके एक लीटर में एन ही मॉलिक्यूल्स होंगे अंडर द सेम कंडीशन, तो चाहे वो ओ टू है, चाहे सी ओ टू, चाहे एस ओ टू है। और यहाँ क्वेश्चन है the number of molecules in two litres of S O two, तो बताइए अगर एक लीटर में ऑक्सीजन के एन है तो एक लीटर एस ओ टू में भी एन होंगे, तो दो लीटर में कितने होंगे? Obviously two N, right. So let us go for the answer. So we have two N. ये क्वेश्चन बहुत ही सिंपल है। आपके पास 2.8 किलोग्राम्स ऑफ एथिलीन है और इसे बर्न करने के लिए आपको ऑक्सीजन का वेट चाहिए, क्योंकि वेट ही गिवन है, वेट ही पूछा गया है। तो हम इसका सबसे पहले तो इक्वेशन लिखेंगे। ये है आपके पास इथिलीन, राइट, और इसका मोलर वेट होता है 28। तो जब भी आप इसको ऑक्सीजन से बर्न करेंगे आपके पास केवल कार्बन डाइऑक्साइड आएगा प्लस वाटर आ जाएगा। अगर आप इसे बैलेंस कर लेंगे तो आपके पास ऑक्सीजन के एटम्स पता लग जाएंगे, जैसे कि यहाँ पे दो और दो चार और ये दो छः, तो आपके पास टोटल हो गया यहाँ पे three times of O two. अब तीन ऑक्सीजन के जो मॉलिक्यूल्स हैं उनका जो मास आना चाहिए वो होगा बत्तीस इंटू तीन, तो बत्तीस इंटू तीन हो गया। अब क्योंकि यहाँ पे हमारे को 28 ना दे करके 2.8 है और यूनिट्स अगर यहाँ पे किलोग्राम है तो यहाँ भी हमारे पास यूनिट्स किलोग्राम हो जाएंगे, राइट। तो अगर 2.8 होगा तो यहाँ पे बत्तीस इंटू तीन को मैं डिवाइड बाय टेन कर दूंगा तो मेरे पास आंसर आ जाएगा बेसिकली 3.2 टाइम्स दी थ्री, तो बत्तीस इंटू तीन यानी कि 96 और डिवाइड बाय टेन मीन्स 9.6, राइट। ये क्वेश्चन भी बहुत सिंपल है। आपके पास एक एलिमेंट है जिसके आइसोटोप्स हैं और यहाँ पे तीन आइसोटोप्स गिवन है और आप यहाँ पे क्लियरली देख सकते हैं कि जो एवरेज वेट पूछा गया है कि वो किसके क्लोज आना चाहिए, तो आप ऑब्वियसली उसके क्लोज आएगा जिसका परसेंटेज हाईएस्ट है, ओके। तो हाईएस्ट परसेंटेज है केवल इधर है 90% है, तो आपके पास जो आंसर आना चाहिए it should be close to 90% meaning 200 A M U. ये क्वेश्चन भी बहुत सिंपल है नाइन्थ का कि बोरॉन के दो स्टेबल आइसोटोप्स हैं, बोरॉन 19% जो है वो बोरॉन 10 में एग्जिस्ट करता है और 81% बोरॉन 11 में एग्जिस्ट करता है। मतलब कि जो बोरॉन का वेट है वो 10 से लेकर के 11 के बीच में कहीं भी एवरेज आ सकता है, राइट। तो इसके हिसाब से अगर आपको एवरेज का कॉन्सेप्ट क्लियर है तो आप देख सकते हैं कम से कम 10 इसका आंसर नहीं हो सकता और 11.2 तो बिल्कुल भी नहीं हो सकता, राइट। और अगर हम देखें कि इन दोनों में से हायर परसेंटेज 11 का है तो हमारा इन दो ऑप्शंस में से जो सबसे क्लोजेस्ट होगा 11 के वो ये होगा, राइट। वेल, इसको सॉल्व कैसे करना है? सॉल्व करने का तरीका बहुत सिंपल है। तो अगर आप मैथमेटिक्स में इंटरेस्टेड हैं तो आपका आंसर आएगा 19% है इसका टेन वाले का और प्लस है 81% है 11 वाले का, और अब आप डिवाइड कर देंगे परसेंटेज के लिए over 100 and you will arrive at the same relation, same value. Very simple question, maximum number of atoms किसके होंगे? अगर आप इस तरफ देखेंगे तो यहाँ पे सभी का जो मास इन्होंने लिया हुआ है प्रैक्टिकली वो सारा इक्वल है, लेकिन क्योंकि इसका एटम जो है वो हैवीएस्ट है 108 है और इसका लाइटेस्ट एटम है, राइट। तो ऑब्वियसली बात है कि जो इक्वल वेट होगा सबका उसमें सबसे ज़्यादा जो एटम्स होंगे वो लाइटेस्ट एलिमेंट के होंगे। सो इसका करेक्ट ऑप्शन होगा डी। तो अगर आप इसे मैथमेटिकली कैलकुलेट करना चाहेंगे तो फिर आपको यहाँ पे ऐसा करना पड़ेगा, जैसे वन डिवाइड बाय इसके जो नंबर ऑफ पार्टिकल्स हैं तो उसके लिए आप डिवाइड करेंगे 108, तो आपके पास इसके मोल्स आ जाएंगे, और इसके लिए 1 डिवाइड बाय 24, फिर 1 डिवाइड बाय 16, then 1 divide by 7। जिसका वैल्यू हाईएस्ट आएगी इस रेशो में वही इसका आंसर होगा। हमें पता है कि न्यूमरेटर सेम है तो जिसका डिनोमिनेटर लोवेस्ट होगा वही वैल्यू मैक्सिमम होगी, इसलिए हमारा आंसर होगा डी। ओके, सो ये क्वेश्चन भी बहुत सिंपल है। आपको मैक्सिमम मॉलिक्यूल्स बताने हैं, वाटर के ही बताने हैं, लेकिन अगर आपको मैक्सिमम मॉलिक्यूल्स पता करने हैं तो आपको जस्ट इसके मोल्स को हिट करना होगा, राइट। तो कितने मोल्स होंगे? ओके, तो मैं यहाँ पे बड़ा सिंपल तरीके से लेकर चल रहा हूँ। 18 M L of water means कि 18 ग्राम वाटर होगा, तो इसके अंदर 1 मोल हो जाएंगे, क्योंकि वाटर जो है लिक्विड है और उसके जो डेंसिटी है 1, तो इसका वॉल्यूम और मास बराबर होगा। और अगर आप देखेंगे कि यहाँ पे point zero one eight gram है, तो इसका आंसर हो जाएगा पॉइंट जीरो वन मोल्स हो जाएंगे ऑब्वियसली। और ये है आपके पास वाटर का वेपर्स का वॉल्यूम, राइट। तो आप देखते हैं कि 22.4 लीटर के लिए यहाँ पे मैं बताऊंगा 22.4 लीटर अगर होते तो होता इसका एक मोल। अब यहाँ पे 22.4 से आप देख सकते हैं कितना पीछे चले गए, यहाँ से डेसिमल को आपने उठा के 4 डिजिट आगे ले गए हैं, यानी कि आपके पास अगर इसके लिए देखा जाए तो इसके लिए जो आपके पास मोल्स होंगे वो ten raise to power minus four moles होंगे, राइट। और इसके बाद आपके पास आ गया ये कि टेन के माइनस थ्री यहाँ पर है। तो अब आपके पास पूछा गया क्वेश्चन कि मैक्सिमम किस में होंगे, राइट। सो ऑप्शन है ए। तो ये क्वेश्चन बहुत ही सिंपल है। X and Y they form two compounds, X Y two, X three Y two, और point one mole X Y two का आपको गिवन है टेन ग्राम और पॉइंट जीरो फाइव मोल का दे रखा है यहाँ वेट नाइन। तो सबसे पहले मैं आप इसको, अ, सेपरेट करना चाहूँगा कि जो एक्स वाई टू है और एक्स थ्री वाई टू है। अब देखिए अगर इसका पॉइंट वन मोल है तो पॉइंट वन मोल का वेट दे रखा है टेन ग्राम। ऑब्वियसली अगर मैं इसका वन मोल का वेट देखूंगा तो मुझे मोल इसका मिलेगा वन, तो मास आएगा इसका हंड्रेड, राइट। ऐसे ही यहाँ पर जो आपके पास मोल दे रखे हैं वो है point zero five, means one by twenty eight, तो यहाँ पर इसका वेट दे रखा नाइन, तो एक मोल का वेट इसमें कितना आ जाएगा, twenty times of nine, means ये आ जाएगा वन हंड्रेड एट्टी। ओके, आप चाहें तो ऐसे कर सकते हैं कि point one, point zero five का मोल है नाइन, तो, आ, वन के लिए क्या होगा, nine divide by point zero five, so you can just go and solve it, point zero five से इसको डिवाइड कर लेंगे, right, and you will get one hundred eighty. Okay, अब यहाँ पे आपके पास एक पिक्चर क्लियर दिख रही है कि जो वाई टू है वो वाई टू दोनों में ही बराबर है वाई टू, और इसमें केवल एक्स थ्री का इंक्रीज है, यहाँ पर एक्स ही है, राइट। तो अगर मैं इनकी लीनियर इक्वेशन बना दूं, सपोज कीजिए कि एक्स का वेट जो है वो एक्स है, तो यहाँ पर आपके पास टू ऑफ वाई है और ये आपके पास आ गया वन हंड्रेड, और ऐसे ही आपके पास यहाँ पर आता है three x, plus two y that is equals to one eighty, और अब आपके पास बन गया linear equation in two variable, तो अब आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। दूसरा तरीका है कि आप इनकी गिवन वैल्यूज़ को सब्सटीट्यूट कर सकते हैं, क्योंकि जो एक्स वाई टू था तो इसका मास आया था हंड्रेड। तो आप देखेंगे कि क्या अगर मैं इस ए को सेलेक्ट कर लेता हूँ और मैं वाई को डबल करता हूँ, मीन्स थर्टी का डबल सिक्सटी प्लस फोर्टी, तो क्या हंड्रेड आता है? Yes, of course it is hundred, right. और क्या ऐसा किसी और केस में आता है? तो हम इसको चेक कर सकते हैं, ऐसा किसी और केस में नहीं आता, तो ये ऑप्शन ऐसा भी लगाया जा सकता है। ये क्वेश्चन बिल्कुल सिंपल है। एवोगैड्रोस नंबर जो है अगर उसे हम चेंज कर लेते हैं कि इसकी जो पावर्स हैं वो ट्वेंटी थ्री से अगर ट्वेंटी हो जाती हैं तो इससे क्या फ़र्क पड़ेगा? तो डेफिनेटली जो कार्बन का मास है, राइट, उस पर बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ेगा, और अगर कार्बन के मास से फ़र्क पड़ेगा तो बाकियों पे भी फ़र्क पड़ेगा, क्योंकि आप केवल नंबर ऑफ पार्टिकल्स पे फ़र्क डाल रहे हैं तो इससे उनकी जो रेशोज़ हैं, रेशोज़ पे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, किसी भी तरीके के रेशोज़ पे फ़र्क नहीं पड़ेगा, बिकॉज पार्टिकल्स की जो कॉम्बिनेशन है वो उनके इलेक्ट्रॉन और उनके वैलेंस शेल के इलेक्ट्रॉन्स पे डिपेंड करती है, और इसी तरीके जो डेफिनेशन है मास का वो भी वेरी नहीं करेगा, right, because mass can not be destroyed. लेकिन वन मोल कार्बन का वेट जो है वो फ़र्क डाल देगा, राइट। अब देखने वाली बात है कहाँ आपके पास six point zero two two times ten to the twenty three था और आप कहते थे कि इसका मास अब ट्वेल्व है, राइट, तो इसके अकॉर्डिंगली मास होगा। अब आपके पास यही सेम होगा point zero two two times ten to the power twenty, तो इसका मास क्या होगा? तो ऑब्वियसली इसका मास आप इसके प्रोपोर्शन में निकालेंगे तो वो आ जाएगा twelve times ten raise to the power minus three gram, क्योंकि यहाँ पे आपके पास ये टेन की पावर थ्री का फ़र्क पड़ रहा है तो ये फ़र्क पड़ेगा मोल के ऊपर, जो मोल के मासेस हैं उसके ऊपर फ़र्क पड़ेगा, राइट। तो मासेस डिस्ट्रॉय नहीं होंगे, राइट। तो इसका करेक्ट ऑप्शन होगा ए।
वेल, ये क्वेश्चन तो बहुत सिंपल है। Number of water molecule is maximum. Maximum कब होंगे? जब मोल्स मैक्सिमम होंगे। तो यहाँ फटाफट लिखेंगे 18 ग्राम वाटर, क्योंकि वाटर का मोलर मास ही 18 है, तो इसके अंदर 1 मोल, 1.8, इसका 1/10 हो गया, तो मोल्स भी 1/10 हो गए। और यहाँ देखिए 18 मॉलिक्यूल्स और ये 18 मोल्स है, सबसे ज़्यादा मोल्स यहीं पे दे रखे हैं, तो हमारा आंसर हो गया सी। ये भी क्वेश्चन बहुत ज़बरदस्त है, लेकिन ये इतना सिंपल नहीं है। आपको देखिए, देखिए गिवन है कि mixture of gases hydrogen and oxygen दोनों कंटेन है, लेकिन इनका जो वेट का जो रेशियो है वो वन इस टू फोर है। तो सबसे पहले तो आप इसका वेट का रेशियो लीजिए। तो मैं यहाँ पे वेट का रेशियो कैसे ले रहा हूँ, मैं ऑक्सीजन का ही वेट ले रहा हूँ। मान लीजिए कि इसका वेट हो गया 32, राइट। अब मेरी मर्जी है, मैंने 32 लिया, आप इसको कुछ और नंबर भी ले सकते हैं। और मैं हाइड्रोजन का वेट ले रहा हूँ, इसका 1/4, तो 32 का 1/4 होता है 8, राइट। तो 8 टाइम्स 4 32, ये हो गया इनके वेट्स। आप इसमें कोई मर्जी नंबर ले सकते हैं, राइट। और आपके मोल का रेशियो निकालना है, राइट। सो सिंपल है। तो आप, आप देखेंगे ऑक्सीजन का, अ, मोल कैसे निकलेगा, डिवाइड बाय 32, हाइड्रोजन का मोल कितना निकलेगा, divide by 2, so you get four is to one. So correct option is D.